नमस्कार दोस्तों, निफ्टी और चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको कल ही बता दिया था कि आपको एक बड़ी जैकपॉट कॉल मिलेगी, ट्रेड मिलेगी कल, और वैसे ही हुआ। एग्जैक्टली मार्केट वहीं आई जहां मैंने कमेंट्री में बताया भी था कि मार्केट डिप लेगी, सत्रह सात सौ पर आएगी। उसका कारण क्या था? उसका कारण ये था कि डाउ फ्यूचर ने अपना जो सपोर्ट थी तैंतीस छः सौ पर, उसको तोड़ दिया था, तो वो उसके नीचे रेजिस्टेंस के नीचे था। तो हमारी मार्केट का भी फर्ज बनता था कि वो उसके पहले इक्वल आए, फिर वहां से उठे। तो वही हुआ, मार्केट नीचे आई सत्रह सात सौ पर, जैसे मैंने बताया था कि सुबह सुबह कमेंट्री में कि पहले सत्रह सात सौ आएगा, अगर वहां से सस्टेन ना हुई तो टू हंड्रेड डैम आएगा। तो सत्रह सात सौ पर बहुत बढ़िया सस्टेन हुई और वहां से एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली। और ये भी मैंने कमेंट्री में लिखा था कि बाय ऑन डिप है, हर डिप पे बाय करना है, तो वहां पे बाय किया। और कल मैंने आपको जो जैकपॉट ट्रेड कही थी कि आपको एक अच्छी जैकपॉट ट्रेड यहाँ मिल सकती है, वो भी मिली। और हमें ऊपर सत्रह आठ सौ तीस, यहाँ क्या था, हंड्रेड डैमा, हंड्रेड डैमा क्योंकि ऊपर की ओर था तो इसने रेजिस्टेंस का काम करना था। नेचुरली जो नीचे हो वो करता है सपोर्ट का काम। तो इस तरह से ऊपर वाले ने रेजिस्टेंस का काम किया और हमें एग्जैक्टली 17,830 तक एक बढ़िया जैकपॉट ट्रेड देखने को मिली। इसी तरह bank nifty में भी आपको कहा था कि आपको एक जैकपॉट ट्रेड मिलेगी, कहाँ, बयालीस सात सौ पंद्रह, forty two thousand seven hundred fifteen. इसकी इंपॉर्टेंस भी मैंने समझाई थी आपको। इसकी इंपॉर्टेंस ये थी कि पिछली चार पांच बार कैंडल्स, डेली कैंडल्स बयालीस सात सौ पंद्रह पर ही क्लोज हुई थी, तो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था हिस्टोरिकली चार्ट पे, तो वो क्रॉस करना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। पिछले तीन दिन से कोशिश हो रही थी bank nifty की। बाकी मैंने तो आपको कहा ही हुआ है कि forty three thousand, forty three thousand three hundred आएगा, वो भी पंद्रह दिन पहले से। तो लॉन्ग टर्म वालों को तो बताया ही हुआ है। और इंट्राडे में भी कल बताया था कि इसके ऊपर एक आपको जैकपॉट ट्रेड मिलेगी, और देखिए आपको एक बढ़िया जैकपॉट ट्रेड मिली और ऊपर forty two thousand eight seventy eight तक जूम अप किया bank nifty ने। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं फिन निफ्टी। फिन निफ्टी में भी जैकपॉट ट्रेड मिली। फिन निफ्टी जो वीडियो नहीं देखते देखा करो। तो यहाँ पर मैंने कहा था एग्जैक्टली कि यहाँ पे आपने 18,500, जहां मैंने देखो लिखा भी हुआ है, ये कल वाले स्क्रीनशॉट है सारे, ये आज नहीं है, ये कल वाले है, उन्हीं को मैं दिखाता हूँ हमेशा। तो यहाँ देखिए अठारह आठ सौ चालीस, अठारह आठ सौ सतासठ, इस एरिए में अठारह पाँच सौ की कॉल लेनी थी और हमें एक बहुत बढ़िया एक रैली देखने को मिली फिन निफ्टी में 19,600 तक। और इसके ऊपर भी कहा था कि आप कॉल लेना, तो उम्मीद है आप सबने कॉल होल्ड भी की होगी। तो आइए अब हम आगे बढ़ते हैं। अब सवाल उठता है कि कल है एक्सपायरी, कल क्या होगा? देखिए कल है थर्सडे, थर्सडे की शाम को यूएस का जीडीपी डाटा आएगा और सेकंड सॉरी थर्ड मई को आएगा, तीन मई को दोबारा लिख देते हैं, तीन मई को आएगा, थर्ड मई को इंटरेस्ट रेट डिसीजन। और ये भी मैंने आपको तीन चार दिन पहले बताया था कि हमारी मार्केट के पास इतना टाइम नहीं है, उससे पहले ही फास्ट रैली आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि जब जैसे ही ये चीज़ें आएंगी इंटरेस्ट रेट डिसीजन, उससे पहले पहले हम हम आ, हमारी मंजिल पूरी हो जानी चाहिए। मंजिल कौन कौन सी है? अठारह एक सौ, उधर मंजिल क्या है? तरतालीस तीन सौ। और ये भी मैंने आपको समझाया था, अगर सत्रह आठ सौ तीस के ऊपर क्लोजिंग आती है तो आपने अठारह एक सौ की कॉल लेके कॉल होल्ड कर लेनी है नेक्स्ट मंथ की, तो उसके लिए भी तैयार हो। अभी हालांकि सत्रह आठ सौ तेरह पर क्लोजिंग दी है और जैसे ही सत्रह आठ सौ तीस के ऊपर क्लोजिंग आती है तो आपने अठारह एक सौ एटीन थाउजेंड वन हंड्रेड की मई की कॉल भी लेनी है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है इंटरेस्ट रेट डिसीजन। उससे पहले पहले ही हमारा मुझे लगता है forty three thousand three hundred आ जाएगा। अब हम आते हैं मेन मुद्दे पर, bank nifty पर, कि bank nifty में हमने क्या करना है। देखिए bank nifty में पुट राइटर का कॉन्फिडेंस आसमान पर पहुंचा हुआ है। Forty two thousand five hundred पे एक ज़बरदस्त पुट राइटिंग है, इतनी लंबी कैंडल बनी है कि ये कैंडल्स भी अब छोटी लग रही है। वैसे भी कल एक्सपायरी है और forty two thousand six hundred, seven hundred, even eight hundred पर भी पुट राइटर आ चुका है और forty three thousand, forty three thousand five hundred वाला अब डिफेंसिव होता जा रहा है। ये भी देखिए, ये कैंडल छोटी पड़ गई, पहले बहुत बड़ी कैंडल थी, ये अब छोटी सी हो गई है। डर गए हैं कॉल राइटर, ऊपर के लेवल पे भी कॉल राइटर सारे निकल रहे हैं। तो अब हम आते हैं चार्ट पे कि चार्ट पे हमने क्या करना है। कल एक्सपायरी है, सबसे पहले तो आपको बताते हैं कि आपने कॉल और पुट कहाँ कहाँ बाय करनी है। देखिए कल अगर कोई डिप आता है, हमेशा डिप को बाय करना है। डिप कौन सा बाय करना है? Forty two thousand two hundred, forty two thousand two eighty इस एरिया में, यहाँ पे टेन एम है इसलिए यहाँ पे बाय करना है। कौन सा एरिया? बयालीस दो सौ से forty two thousand, forty two thousand two hundred से फोर्टी टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड वाले एरिए में आपने कॉल को बाय करना है। नीचे स्टॉप लॉस पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल, किसके नीचे? बयालीस एक सौ, forty two thousand one hundred के नीचे अगर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल क्लोज होती हैं तो आपने इसमें से निकल जाना है। ऊपर target forty two thousand four seventy eight, six seventy ये मिलेंगे। और कल भी आ, इसके ऊपर मैंने कहा था कि आपने कॉल लेनी है, तो कल भी अगर थोड़ा बहुत यहाँ डिप आता है 42,670 तक, तो 42,500 की कॉल आपको लेनी चाहिए। इसके नीचे एक छोटा सा स्टॉप लॉस रखना, पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल नीचे क्लोज हो तो अपना निकल जाना। बाकी कल मार्केट कैसे खुलेगी, देखिए मेरे अकॉर्डिंग तो मार्केट गैप अप खुलेगी। गैप अप कहाँ तक होगा, देखिए मेरे अकॉर्डिंग एक जजमेंट बता रहा हूँ, इसे कोई गारंटीड ना ले लेना। मेरे अकॉर्डिंग गैप अप यहाँ खुलेगा 42,960। जिन्होंने कॉल होल्ड की है उन्होंने यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना है। ये नहीं है कि यहाँ पे पुट ले लेनी है। इसके ऊपर जैसे ही फिर से क्रॉस हो, पाँच पाँच मिनट की तीन के अंडर क्लोज, क्लोज हो, तो फिर से बाय कर लेना है 42,500 की कॉल, और फिर आपको मिलेगा 43,146 और फिर मिलेगा आपको 43,300। याद रहे कि जो लॉन्ग टर्म ट्रेडर है, जिन्होंने नेक्स्ट मंथ की कॉल ले, ले रखी है मेरे कहने पर 15 दिन पहले, तो उन्होंने यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना है। कहाँ पे? एक बार तो यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, क्योंकि यहाँ 43,000 राउंड फिगर आ रही है। ये एक साइकोलॉजिकल लेवल होता है, इसलिए वैसे टेक्निकली ये लेवल बनता है, साइकोलॉजिकल लेवल होने की वजह से मैं यहाँ कह रहा हूँ कि यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक करना है। और फिर उसके ऊपर अगर पाँच पाँच मिनट की तीन घंटे क्लोज हो तो करंट एक्सपायरी की ट्रेड लेके अपना जो <laughs> हो जाता है ना कि हमने ये लेवल भी हमने प्रॉफिट बुक करना है, तो वो भी प्रॉफिट आप ले लेना, ठीक है, कि छूटे ना, कुछ मिस ना हो, हमारी यही है। और यहाँ पे जैसे ही आए तो पुट ले लेनी है, उसके ऊपर पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल का स्टॉप लॉस रखना है और नीचे की ओर आपको जो मिलेगा वो मिलेगा 42,960 तक, ज़्यादा से ज़्यादा। वैसे तो यहाँ पर ही अपना प्रॉफिट बुक कर लेना, पुट में ज़्यादा देर नहीं रुकना, जहाँ 20-50 मिल, पॉइंट मिलते हैं भाग जाना है, क्योंकि कुछ यहाँ से भी मुझे ऐसा लगता है। देखिए कारण क्या है, मैं यहाँ पे क्यों कह रहा हूँ, ये देखिए जमघट लगा हुआ है यहाँ पे रेजिस्टेंस का, रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। और उसके बाद फिर से अगर इसके ऊपर निकले forty two three thousand four forty के ऊपर अगर निकले तो आपने फिर से कॉल लेनी है और फिर ऊपर के लेवल में आपको निकाल के टेलीग्राम पे बता दूंगा। अभी बताने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है कि कल जो एक्सपायरी होगी वो इसी एरिए के बीच में होगी, तिरतालीस एक सौ पचास से तिरतालीस तीन सौ पचास, forty three thousand one fifty से forty three thousand three fifty के इस एरिए में, या इस, इस एरिए को, ये एरिया यहाँ बड़ा भी कर दो थोड़ा सा, इस एरिए में 43,000 से 350 के बीच में यहाँ कहीं, मतलब कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आने के बाद यहाँ कहीं मार्केट रुक सकती है और यहाँ पे एक्सपायरी हो सकती है। तो ये था bank nifty का कंप्लीट ट्रेड सेटअप। तो आइए अब हम आते हैं निफ्टी पे कि निफ्टी में हमने क्या करना है। तो देखिए निफ्टी में अगर हम देखें तो पुट राइटर कहाँ कहाँ पे है। पुट राइटर रेट राइटर का यहाँ पर भी सातवें आसमान पर है कॉन्फिडेंस, उसके साथ साथ सत्रह आठ सौ पर भी पुट राइटर ज़बरदस्त है और सत्रह नौ सौ और एटीन थाउज़ेंड पर कॉल राइटर के जो पोल है ये <laughs> ये कम हो गए। कल यहाँ यहाँ पे थे, यहाँ यहाँ तक थे, अब दब गए हैं, ये डर गए हैं। तो शॉर्ट कवरिंग भी बड़ी ज़बरदस्त चल रही है और सत्रह आठ सौ पर भी पुट राइटर आ चुका है और इसमें भी मुझे लगता है कि अच्छा गैप अप मिलेगा आपको निफ्टी में भी। निफ्टी में आपको कहाँ का गैप अप मिलेगा ये भी मैं आपको बता देता हूँ। मेरी कैलकुलेशन ये कहती है कि आपको गैप अप कल मिल सकता है सत्रह आठ सौ सत्तर, सेवनटीन थाउजेंड एट सेवेंटी। ये वो एरिया जहाँ पर एफ आईज ने भोले भाले ट्रेडर्स को फंसाया था उस दिन, इन्फी वाले दिन, जिस दिन इन्फी का रिजल्ट आया था उससे अगले दिन जब मार्केट ने गैप डाउन खुलना था तो इन्हें, क्योंकि ये होल्ड करके गए थे भारी मात्रा में, कोई दो हज़ार ढाई हज़ार करोड़ का इंडेक्स होल्ड करके गए थे, तो उन्होंने अपना जो अपने आप को सेटिस्फाइड किया था, क्योंकि पैसे वाले हैं, उन्होंने रिलायंस वगैरह खरीदे, एच डी एफ सी खरीदे, गैप अप खोल दिया, उसके बाद अपना प्रॉफिट बुक कर करके चलते बने। तो यहाँ पर लोग फंसे होंगे, तो एक बार यहाँ पे अपना प्रॉफिट जैसे ही खुले तो बुक कर लेना यहाँ पर आप भी, क्योंकि यहाँ से थोड़ा बहुत मार्केट डाउन आ सकती है। तो ये नहीं है कि यहाँ पुट लेना, यहाँ ना पुट लेना, क्योंकि हो सकता है क्रॉस ही कर जाए। ये तो मेरी जजमेंट इसलिए है इस कैंडल की वजह से, वैसे नहीं है। और उसके बाद अगर 17,872 के ऊपर फिर से सस्टेन होती है, फिर आपको एक तेज रैली देखने को मिलेगी जो लेके जाएगी 17,900 और 928। तो गैप अप यहाँ तक खुल सकता है और जो एक्सपायरी होगी वो इस एरिया में होगी, 17,808 होगी नहीं, मतलब होनी चाहिए। एक जजमेंट है, इसे किसी भी तरह से एज पर ग्रांटेड नहीं लेना किसी चीज़ को। 17,930 तक आपको जब रिट्रेसमेंट मिलेगी तो यहाँ पे साथ के साथ आपने 18,000 की पुट लेनी है और जो 20-50 पॉइंट मिले तो लेके निकल जाना। फिर उसके बाद पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल हो तो सत्रह नौ सौ की कॉल सत्रह नौ सौ तीस के ऊपर लेनी है और उसके ऊपर के जो लेवल है बाद में आपको बता दिए जाएंगे टेलीग्राम पे। तो ये था ऊपर की साइड। अब आते हैं नीचे की साइड। डिप, डिप वहीं रोज की तरह कौन सा, अब तो रट जाना चाहिए, 17,680 से लेकर 17,711 तक। ये क्यों इतना बड़ा एरिया बनाया, क्योंकि 10 एम आ गया यहाँ, तो 10 एम अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। अगर मान लो बाई चांस मार्केट गिरी तो 10 एम अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, क्योंकि 10 एम भागता भागता काफ़ी नज़दीक आ गया है निफ्टी के, तो यहाँ तक एक डिप आ सकता है। और आपने इसका जो स्टॉप लॉस लगाना है वो लगाना है सत्रह छः सौ पचास का या सत्रह छः सौ साठ का लगा लो, चलो 17,660 का लगाना है आपने। और ऊपर जो लेवल मिलेंगे 17,711, 17,739, 17,783 और 17,800 पर ये दुआ करो कि ये नीचे ना आए, क्योंकि फिर से सत्रह आठ सौ का कॉल राइटर एक्टिव हो जाएगा, फिर से इसने इसे क्रॉस नहीं, बड़ी मुश्किल से क्रॉस हुआ है आज। मुझे तो ऐसा लगता था जब तक गैप अप नहीं आएगा ये क्रॉस नहीं होगा। ये शुक्र है कि सत्रह आठ सौ तीन बजे, तीन सवा तीन बजे के आसपास क्रॉस हो गया। तो काफ़ी बढ़िया था यहाँ पे क्रॉस होना इसका, और यहाँ क्लोजिंग देनी एक बेस्ट सिनेरियो नजर आया कि अगले दिन गैप अप का। तो इतने स्ट्रॉन्ग लेवल पे उधर जो मैंने आपको बताया था, क्या बताया था bank nifty में बयालीस सात सौ पंद्रह, वहाँ पे रेजिस्टेंस था, उसके ऊपर क्लोजिंग देनी, इधर सत्रह आठ सौ के ऊपर क्लोजिंग देनी, तो एक मतलब कि एक तरह से तसल्ली कर दी है इंडेक्स ने अच्छी तरह से बुल्स की। और आपको एक न्यूज़ बता दूं कि एफ आईज ने भी, हालांकि एफ एस का डाटा मेरे पास नहीं आया अभी, कि एफ आईज ने भी कैश में खरीदारी की है आज काफ़ी ज़बरदस्त। तो मतलब मार्केट का रन अब तैयार है आगे भागने के लिए। कल ही मैंने बता दिया था ये सारी चीज़ें कि एक बड़ा ऊपर की ओर धमाका भी हो सकता है, वो धमाका भी हुआ और जैकपॉट कॉल भी मिलेगी, वो भी हुई। तो कल भी आपको सब कुछ बता दिया, जिनके पास कॉल है क्या क्या करना है, कॉल वाले अपना जहां प्रॉफिट बुक करना है वो मैंने लेवल बता दिए हैं, डिप कौन सा बाय करना है वो भी बता दिया है, गैप अप कहाँ पे फिर दोबारा से बाय करना है वो भी बता दिया है, और उसके साथ साथ एक्सपायरी कहाँ होगी ये भी बता दी है, और उसके साथ साथ ये भी बताया कि ऊपर की रेंजेस पे जो लॉन्ग टर्म पोजीशन में बैठे हैं उन्होंने क्या क्या करना है। तो ये था हमारा कंप्लीट एक पैकेज कल की ट्रेड के लिए। कमाते रहिए ऐसे और खुशी मनाते रहिए। Thank you, धन्यवाद।